नमस्कार बच्चो आज की हिंदी ग्लास में हम उडान बुक के दूसरे अध्याए जिसका नाम है कृष्ण सुदामा को तो आप सब भली भांती जानते ही हैं इसका अध्यन करेंगे इनकी मितरता के बारे में जानेंगे तो चलिए आईए देखते हैं ये जो आपको पिक्चर दिखाई दे रही है ये कृष्ण और सुदामा है कृष्ण और सुदामा बहुत ही पक्के दोस्त थे अच्छे मितर थे ये एक ही गुरुकुल के आश्रम में विद्या पराप्त करते थे तो जैसे ही इनकी विद्या उनका पूरा जीवन गरीबी से भरा था। उनकी शादी हो जाती है सुदामा की और वो बहुत ही गरीब थे तो एक दिन सुदामा की पत्नी सुदामा से कहती है कि मैंने सुना है कि श्री कृष्ण आपके अच्छे मितर हैं तो आप उनके पास मदद के लिए क्यों नहीं जा तो सुदामा की पतनी कहती है कि शिरी कृष्ण तो भगवान है उन्हें तो सब पता है आप एक बार उनके पास जाईए वो अवश्य हमारी मदद करेंगे तो जो सुदामा है वो मान जाते हैं कि चलो मैं कोशिश करता हूँ तो अगले ही दिन जो सुदामा है वो द्वार का नगरी जाने के लिए घर से निकल पड़ते हैं तो दीरे दीरे चलने के बाद वो द्वार का नगरी पहुंचते हैं और शिरी कृष्ण के महल को देखकर खरान हो जाते हैं तो जब वो अंदर जाने लगते हैं तो जो दरबार के बाहर सिपाही खड़े होते हैं उन्होंने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया तो सुदामा कहते हैं कि मैं शिरी कृष्ण का परम मित्रवा मुझे उनसे मिलना है तो सिपाही जो है वो उन्हें नहीं जाने देते और कहते हैं कि आप यहीं रुखिए हम आपका संदेश श्री कृष्ण तक पहुंचा देते हैं तो एक सिपाही अंदर दर्बार में जाकर श्री कृष्ण को ये मैसेज देते हैं कि कोई सुदामा नाम का व्यक्ति आप से मिलना चाहता है तो जैसे ही श्री कृष्ण ने सुदामा का नाम सुना तो वो बहुत खुश हुए और अपने परम मित्र को लेने द्वार पर पहुंचे तो वो नंगे पैर ही भाग कर अपने मित्र के पास जाते हैं और देखते हैं अपने मित्र सुदामा को वहाँ खड़े देखकर बहुत खुश होते हैं और वो उन्हें गले लगा लेते हैं आदर सही तुने अंदर लाते हैं और एक थाल में पानी लेकर उनके चरन सपर्ष करते हैं चर्णों को धोते हैं और उनके साथ बैठ कर स्वादिष्ट भोजन का अनन्द लेते हैं बहुत सारी बाते करते हैं तो ऐसे ही बैठे बैठे श्री कृष्ण जो है वो सुदामा से कहते हैं अरे यार तुम भाबी ने मेरे लिए कोई उपहार नहीं बेजा पर जो सुदामा था अपने दोस्त के लिए भुने चावल लेके आता है एक पोटली में जैसे आपको पोटली सुदामा के हाथ में दिखाई दे रही है तो उस पोटली में थोड़े से भुने हुए चावल थे शुदामा से पूछते हैं कि भावी ने मेरे लिए क्या उपहार भेजा है पर जो सुदामा थे वो इतने बड़े राजा को इतने थोड़े से चावल देने में उन्हें शरम महसूस हो रही थी पर शुरी कृष्ण उनसे खुदी हाथ बढ़ा कर मांग लेते हैं कि मेरी भावी ने क्या गिफ्ट भेजा है मुझे दो तो सुदामा इचकिचाते हुए वो पोटली जो है वो शुरी कृष्ण के हाथों में दे देते हैं जैसे ही शुरी कृष्ण ने चावलों की पोटली की एक मुठी अपने मुँ में डाली तो जो शुरी कृष्ण की तूटी फूटी जोंपडी थी वो महल में बदल जाती है और जैसे ही वो दूसरी बार चावल के दाने अपने मूँ में डालते हैं तो उनकी जो बीवी बच्चे थे उनके सारे पुराने वस्त्र जो हैं वो नए कपड़ों में तबदील हो जाते हैं और तीसरी मुठी में श्री कृष्ण जब चावल लेते हैं तो उनके सुदामा के घर में हीरे ज्वारा सोने चान्धी आ जाते हैं तो जब श्री कृष्ण के दरबार से सुदामा अपने गाओं वापिस जाने के लिए निकलते हैं तो उनके मन में एक ही दुविदा थी कि श्री कृष्ण ने तो उन्हें कुछ दिया ही नहीं अब वे अपनी पत्नी से जाकर क्या कहेंगे तो जैसे ही सुधामा अपने गाओं पहुंचता है तो वो क्या देखते हैं देखिए इस पिक्चर में उनके एक टूटी-फूटी जोंपडी की जगा पर एक महल खड़ा था जिसे देखकर सुधामा जो है वो चकित रह जाता है और वो समझ ही नहीं पाता कि उनकी जोंपडी कहां गई तो वो बड़े अश्चरे से कहते हैं कि मेरी एक टूटी-फूटी जोंपडी थी वो भी खतम हो गई तो वो समझ ही नहीं पाए फिर वो अंदर जाकर देखते हैं तो वो पूरी जो जोंपडी थी वो महल में बदल चुकी थी वो माथे पर हाथ रखकर ऐसे चिंतित हो जाते हैं कि लगता है कि मैं किसी गलत घर में आ गया हूँ तो इतने में ही उनकी पतनी सामने आकर कहती है कि स्वामी ये आपका ही महर है तो फिर शिरी कृष्ण की महिमा का गुनगान करते हैं कि तो सुदामा कहते हैं कि मैंने तो उनसे कुछ मांगा ही नहीं तो सुदामा की पतनी कहती है कि शिरी कृष्ण ने आपके मन की बात जान ली है अब हमारे कश्ट के दिन खतम हो गए है इस तरह सुदामा और उसकी जो फैमली थी असी कुशी अपने दिन बिताने लगते हैं तो इस परकाश शिरी कृष्ण ने अपनी मितरता दिखाई कि कैस वो एक सचे मितर थे उन्होंने अपने मितर की कैसे हेल्प करी तो अब हम इसी पार्ट को आपकी बुक में से इसका अध्यन करेंगे सब बच्चे अपनी उडान की बुक निकालके दूसरा चेप्टर निकालेंगे और मेरे साथ इसकी रेडिंग करेंगे फिंगर रखके अश्रम में पढ़ते थे दोनों पके मितर थे और एक दूसरे पर जान चड़कते थे समय बीता कृष्ण बने द्वारका के राजा पर सुदामा का जीवन तो गरीबी से भरा था एक दिन सुदामा की पतनी ने उनसे कहा आप बहुत पार कह चुके हैं कि द्वारका के राज श्री क्रिष्ट आपके मितर हैं आप उनके पास क्यूं नहीं जाते वे जरूर आपकी मदद करेंगे सुदामा मान गए फिर बोले घर में तो कुछ नहीं है मितर के लिए क्या उपहार ले जाऊं तब सुदामा की पतनी पडोस से थोड़े भुने चावल ले आई और उसको पोटली में बांध कर सुदामा को दे दिया सुदामा घर से चल पड़े उनका मन डावा डोल हो रहा था वे सोच रहे थे क्रिष्ण अब इतने बड़े राजा हो गए हैं अगर उन्होंने ना पहचाना तो चलते चलते आखिर वे द्वार का जा पहुंचे क्रिष्ण के महल के द्वार पर जा खड़े हुए द्वारपाल ने पूचा आपको किस से मिलना हैं? सुदामा बोले मेरा नाम सुदामा है मैं अपने मित्र क्रिष्ण से मिलने आया हूँ जैसे ही भीतर जाकर द्वारपाल ने सुदामा का नाम लिया क्रिष्ण दोडे दोडे बाहर आए सुदामा को बाहों में भर लिया फिर आदर से अंदर ले गए परात में पानी लेकर उन्होंने सुदामा के पैर धोए अपने साथ सिहासन पर बिठाया फिर दोनों बहुत तेर तक बच्पन की बाते याद कर करके हसते रहे अचानक क्रिष्ण बोले मित्र भावी ने मेरे लिए कुछ उपहार नहीं बेजा सुदामा चावलों की पोटली देने में संकोच कर रहे थे पर क्रिष्ण ने प्रेम से हाथ बढ़ा कर पोटली ले ली कुछ दिन राजमहल में सुख से रहने के बाद सुदामा विदा हुए घर लोटते समय वे सोच रहे थे क्रिष्ण ने तो कुछ दिया ही नहीं क्रिष्ण ने कुछ दिया तो है नहीं अब घर जाकर मैं क्या कहूंगा सुदामा जब वापस पहुँचे तो देख कर चकित रह गए जहां उनकी टूटी फूटी जोबडी थी वहां अब महल खड़ा था मन ही मन बोले यह चमतकार अवश्य क्रिष्ण ने ही किया है उन्होंने मित्र का मान रख लिया शिक्षा सची मितरता कोई भेदभा नहीं मानती इसमें आये कठिन शब्द हैं जिनके मीनिंग देखिए प्रेमिस प्यार उपहार भेंट संकोच लजजाया शर्म द्वारपाल पहरेदार मित्र दोस्त सिहासन राजा की गद्दी विदा चले जाना डावांडोल कभी इधर कभी उधर यहीं पर आपका ये पार्ट समाप्त होता है I hope आप सबको ये पार्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा तो आपको इस पार्ट की रिडिंग टू टाइम्स करनी है और जो भी इससे related question, answer और वाक्य बनाओ है वो आपको अलग से PDF आएगा धन्यवाद